नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चनल पर दोस्तों मैं आपके लेकर आया हूँ 9 से 12 दिसंबर के लिए दैनेक राशिफल आए शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा नवी राशी लेते हैं सजिटेरियस यानी धानुराशी धानुराशी नौतारिक एक अच्छा दिन रहेगा आपके फेवर में रहेगा चीज़ें सपोर्टिव रहेंगी लेकिन साथ साथ आपको कुछ निरड़य भी लेने पड़ सकते हैं अगर निरड़यात्मा की स्थिती आती है तो सत्य का साथ दीजेगा स्वार्थी मत होईएगा पक्षपाद बिल्कुल मत करिएगा इसका ध्यान रखियो किसी नए कार्रे में किसी नए मामले में अगर कोई डिसीजन लेने की बारी आती है तो वहाँ भी इन चीजों का ध्यान बिल्कुल रखियेगा इस दिन आपके व्रिक्तित में एक नई आभा एक नई चमक पर लक्षित होगी जिससे आपके सम्मान में वृद्धी भी होगी अपने सम्मान में हो रही इस वृद्धी या होने वाली इस वृद्धी को सुचारू रूप से रखने के लिए आप जितना सात्विक जितना धार्मिक और जितना ज़्यादा शालीन बने रहेंगे जितना शालीन दिखेंगे, कुलीन दिखेंगे, उतना ही आपके लिए बेनिफिट्सियल होगा। 10 तारिक को आप अपनी छमताओं पर थोड़ा संदेह करके अपने आपको परिशान कर सकते हैं। इस दिन आपका confidence level दिन के कई हिस्सों में गिरा हुआ रहेगा, कम रहेगा। लेकिन इसका आर्थ ये नहीं है कि आप अपनी छमता से कम हो गए हैं। आपको चाहिए कि स्वयम पर और ज्यादा विश्वास करें। इश्वर पर विश्वास करें। और अपने आपको कर्म में प्रेशित करें। सोच विचार करना अच्छी चीज है। लेकिन नकारात्मक चीजों के लिए बैठ कर विचार करना अच्छी चीज नहीं है। अता दस तारिक को नकारात्मक विचारों से खुद को निकालने का प्रयास करें, विचारों को सकारात्मक करें, अपने कर्म में वापिस आएं, अपने कर्म को करें और फल भगवान के उपर छोड़ें इस दिन आप जितना ज़्यादा कर्मिक रहेंगे उतना आप के लिए फायदे मुंद रहेंगा फल की इच्छा जितनी कम करेंगे चीजों में उतनी जल्दी आपको सफलता प्राप्त होगी 11 तारिक एक ऐसा दिन है जब आप नई उर्जा से लबरेज रहेंगे इस दिन नए नए विचार भी आपको आ सकते हैं इस दिन के सोचे गए विचारों में थोड़ी सी अपरिपकोता हो सकती है इसलिए उन पर विचार करें उन पर पूरा काम करें और जो भी अपरिपको इस बात का ध्यान रखिएगा कि जब आप शक्ति प्रदर्शन का कोई कारे कर रहे हों या कोई ऐसा कारे कर रहे हों जिससे आपकी इमेज सीधे सीधे प्रभावित होती है तो वहां सम्हाल करके करें करें अपनी इमेज को गेरने बिल्कुल ना दें किसी के बातों में ना आपको नहीं मिली हैं जो आपको चाहिए आपको ऐसा फील होगा कि इश्वर ने आपकी मदद उतनी नहीं करी जितनी करनी चाहिए थी लेकिन अगर आप स्वयम को अपने उपलगधियों की और मोड़ दें और अपने आपको ये बताएं कि जो हासल नहीं किया गया है उससे कह नहीं जादा दुरूह कार्यों को पूरा भी किया है तो आप अपने आप में एक संयमित विक्ति हो पाएंगे लेकिन अगर आपने अपनी गलतियों अपनी नाकामियाबियों को अपने सिर पर चढ़ा लिया तो चीजें आपके लिए और ज्यादा मुश्किल इस दिन हो सकत है अता विचारों को सकारातमक रखें इन दोनों दिन 11 और 12 तारिक को जितना सकारातमक सोच रखेंगे जितना पॉजिटिव सोचेंगे चीजें उतनी आपके लिए फेवरेबल होनाए व्यापारिक संबंधों वैवाही जीवन और प्रेम संबंधों के लिए 11 और 12 तारिक बहुत अच्छे दिन नहीं है, सामान नहीं है, बाकी 9 और 10 बढ़ियां दिन रहेंगे, तो दोस्तों ये था दैनिक राशिफल 9 से 12 दिसंबर के लिए, आपको ये कारेकरम कैसा लगा, अपने सुझाओ, अपने अनुवा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिए, इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, और चैनल को सबस्क्राइब करना बिलकुल मत भूलिएगा, धन्यवाद, नमस्कार